अम्रूद के लिए अम्रूद लेने के लिए रुके हैं अम्रूद और यह जो एक दो चीजे होती है हाईवे पर क्योंकि इनका मज़ा है यह हाईवे पर ही आता है जा बात है मैक्स को टालेगा निच्छे आजाएगा विए अब दवाई भी भागवाग के लेनी पड़री है वड़ी लेनी देनी कर दिए नहोंने मेरी हलो प्रेंड मुझे सबसाम्य हमको फ्रेंड आख आश के दूर्य और आप देगरेए चैनल एक्स्प्लोरें मोड तो आज पूरे दिन हमें पहनना ही पड़ेगा क्योंकि हम है कार में और आपको पता है कोरोना से ज्यादा डर तो आप चलान के तो यह चीज तो सबसे पहले ज़रूरी है और गाडी में क्यों मैं बता दू हम जा रहे हैं खाटू शाम मंदिर राजयसान और खाटू शाम जी के मंदिर हम मतलब हम चार जने जा रहे हैं चार एक दो दीजा पाथ जा रहे हैं और यह अभी अभी इन्होंने जो यह चेश्मा पहना है ना मुझे कल पाने के लिए मेरा घर पे रह गया और क्यों रह गया पता मेरी कितनी चीज़े रह गई इनकी बज बलते हैं और बुलावा कैसे अब बावा कैसे भेजा आपको है तो बुलावा ऐसे यादा दे को बैठे बैठे हम घर से अपने आप आ गए ना हमारी कोई प्लैनिंग थी आने की ना जाने की ना कोच और इसे गयते हैं उपर वाले का बुलावा आया तो बाई मंदिर चलो तो अभी हमारे यहां से जो है यह मंदिर एप्रोक्स पड़ता है 320-25 किलो मेटर और यह जो मैं व्लॉक की स्टार्टिंग है यह मैं गुर्गाओं में आके कर रहा हूं आपको यहां के पीछे से पता चली रहा होगा तो जस्ट हमारा अभी रहता है 295 किलो मेटर जिसे अभ हमारी तरफ से जाते वही हमारा आया है फस्ट फस्ट होला यह जाते वह देली से अब देखते हैं अपर कितना टॉल है कटता तो फास्टेक्स है लेकिन पता तो चली जाएगा मैसे जाएगा तो तो यह वाले हॉन सुनने को बहुत मिलते हैं अब यहां पर एक छोटा सा ब्रेक लिया है और ब्रेक लिया है अमरूद के लिए अमरूद लेने के लिए रुके अमरूद और यह जो एक-डो चीज़े होती है हाइवे पर और घर पर पड़ी हो न वो खाने में फील नहीं आती कभी भी और एक-दो जनों को तो वह अपना बंदर है एक पर देखकर आते हैं वह देखो सामने है यहां बात है यहां पर देखो एकदम से मोसम चेंज हुआ है इसे पूरा बारिश का मोसम हुआ है है और देखो बूंदयानी स्टार्ट भी हो गई पेछले 15-20 मिनाट से समन्य आ था हम काफी ट्राफिक में खड़े थे कि जाम है किसीच का इतना चोड़ा है मतलब काफी गाड़ियां से निकलती है क्योंकि जैपूर हाइवे जो है वो सबसे बड़ा है यहां पर अगर देखा और कंफर्म करते हैं कि वही चीचा है या किसी और वजा से बंद है यहां पर कितना जाम हो गया और पिछले आदे घंटे से लगवाग बीस मिनट आदे घंटे से ऐसे ही है अगे खाली है पूरा लेकिन वहां पर पूरे डंपर से हाईवे को बंद करा हुए देखो यह अब अब पंगा चल रहे हैं अब अपने शार में देश में ऐसे होगे हैं आप सभी बात है यह देखों नहीं यह बढ़ा हुए अब एक ब्रेक लिया छोटा सा खाना खाने के लिए मैं तो थोड़ा बूद लंच करके आया था बटी इन्होंने तो लंच भी नहीं किया था और काफी देर से देख रहें कोई अच्छी जगा आजए तो जाम से निकले तो सीधा हम आया किंग स्वेपर अच्छी प्रुब हमें करने कमखें तो समय से यह बड़ी है सबसे यह पर यहिए भाई का ना खायाओ इसमें कोई प्रॉल्लम की लिए को बड़े बड़े जूलों में अगर खाना खागे बैठ जाओगे ना अब अब जानते हो क्या होगाmand ये जोलग बैसले चब ने हमें खाना नीखा ने द दर से डर रहे है लेकिन भाई सम्मुझे ये वाला जूला जरूर खा अब हम खिला कर रहेंगे खा बेटा खा याद करेगा हमें तु खा तु खाग की अब याद सुप्टा बता से घाल हैं इस बिसे जूला जरय उतर अब संने घ्समारि खान ले साथ कर दग मैं पयाद मैं नेरी ग। उतल्हब यादS I अब नियागा कोटा नीचे आप नियागा कोटा नीचे आप उपर ही रहेगा अब यहां तो पीछे ही जाने हैं नहीं जाने हैं यहां तो भगवान बरों से चलते हैं नहीं बच चुके हैं बस अभी यहां पर रुके थे कैमिस के शोप पर क्योंकि जो हमने अच्छे खाना खाया वह इनको जादा सूट करा नीच यहां पर रुक करना हमने बच टैबलेट लिया है क्योंकि इनके पेट में हो रहा है थोड़ा थोड़ा दर्द और बहार आके आपको पता रिसकनी लेना चाहिए यहां पर पता यह गाउं वाला एरिया तो यहां पर जो है ना मतलब एक तो लाइट तो आपको पता कम होती है उपर से सारी मार्किट बंद है कैमिस की शोप अच्छा मिलगी अरे यहां पर आगी थोड़ी से मार्किट और लगबग हम पोच जाएंगे अभी नो बज़ रह आप साड़ी तो बहुत जाएंगे बहां जाके होटल लेकना कौन सा लेना है क्या लेना है क्या मिलता है चलो आगे करते हैं पोच कर तो सबाग्यारा हो गए और हम लोग पोच गए हैं और बस अभी अभी हमने होटल ही भुक कर रहा है वह एक्शली कर लिया वैने व्लोग अभी जाकर आपको दिखा दूगा कौन सा है पहले हम कुछ खाने के लिए आ गया है क्योंकि फिर बंद हो जाएगा तो पहले कुछ खा के फिर वापसी अपने होटल में चलेंगे फिर आपको दिखाऊंगा वैसे रूम अच्छा मिला होटल भी अच्छा मिला है और हमने र वन अच्छा प्लिए हमने हमने मॉठा बहुत अच्य बना रगिंग पहले है आपने समान निकाले हमारा समान अपने साथ लाए पेर हो तो हम खाए है सारा समान अपने साथ हाँ लाए है कि ब्लें कि यजगे लगे बारी बारी करुगे फाव और गारी थायों तो मागए तो मेर ज़र अगाए पर रहुआ है कर दो व्लॉग कि यह लाइट ची जिए हो था इस एकली की दो तो यही रूम अगर हम मनसूरी में लेंगे तो हमें 4-4 आरपेगा पड़ जाए होटेल मतलब हमें बहुत अच्छा लगया यह वाला और देखो व्लॉगिंग के लिए हमें यह लाइट मिल गई और यहाँ पर क्वालिटी अच्छी आ रही है दिन में तो आएगी बट रात को भी अच्छी आ रही है और रूम का जो रेंट है वो मतलब हमारा जैसे फोर बेड है एक डबल बेड यहाँ पर है और इधर सोफा है और इसी में के आगे यह लाइट मिल रही है मतलब व्लॉगिंग करनी हो तो यहाँ पर मज़े है और हमें यह रूम मिला है कितने में अठारा सो रुपे में यह कंबाइंड रूम मतलब दोनों रूम अठारा सो रुपे में है बहुत अच्छी डील है अकर आप कभी आओ तो मैं यहाँ अगर आपको डिस्क्रिप्शन में हो सके का होटल का नेम दे दूँगा तो आप चेक कर सकते हैं और सबाबारा हो चुके हैं तो मुझे नहीं बता यह व्लॉग लंबा हुआ या कैसा है जैसा भी बालों की हालत बहुत खराब हो रही है इसको इग्नोर करना तो एक एंडिं लगा हो तो लाइक जरूर कर देना चैनल सब्सक्राइब करना जो लोग फर्स्ट टाइम आयो चैनल पर बैल एकन प्रेस कर देना और इंस्ट्राग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में फोलो कर लेना तो मिलते हैं आपसे अपने नेक्स व्लॉग में आभी करने नमस्ते स लेकल असलावाले कुम बाइ